यहां पर आप देखेंगे एक साहब कुछ सामान ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सामान उनके पास इतना ज्यादा है कि गाड़ी इनकी जो है वो खड़ी हो गई। अब ये सामान को कैसे भेजेंगे? packets जो आप ये समझ लीजिए Computer Network में या नेटवर्किंग में ये एक यूनिट ऑफ डेटा है जो आप एक सोर्स से दूसरे डेस्टिनेशन पे भेजते हैं और आप टीसीपी आईपी का इस्तेमाल करते हैं। और ये packet जो होते हैं वो network के हिसाब से डिसाइड होते हैं कि कितना बड़ा packet होगा, कितना छोटा packet होगा। कैसे होता है ये समझ लीजिए कि अगर आप मान लीजिए कोई ये सामान आप इधर से उधर भेजना चाहते हैं, है ना, या कोई फाइल भेजना चाहते हैं, तो होगा क्या कि इतना सारा ले जाने से अच्छा आप क्या करें, पहले इतना भेज दें, फिर इतना भेज दें, फिर इतना भेज दें, ऐसे जा सकता है, है ना, तब तो गाड़ी को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो packet का होता क्या है, packet मतलब यह है डेटा। packet तब बनता है जब ये डेटा को हम network के हिसाब से बराबर भाग में डिवाइड कर दें, तोड़ दें इसको, और फिर इसको इंडिविजुअली भेजें। पहले इसको भेजें, फिर इसको भेजें, फिर इसको भेजें। ओके, जैसे आपके सामने ये एक इमेज है, ये एक बड़ी इमेज है, इसको आप कैसे भेजेंगे? उसको भेजने का तरीका यह होगा कि इस इमेज को हम थोड़ा सा इस तरीके से डिवाइड कर लेंगे। यानी कि अगर इस, इस पर्टिकुलर इमेज के बारे में मैं बात करता हूं तो हमने इसको 291 भाग में डिवाइड किया हुआ है, यानी दो सौ इक्यानवे, two ninety five, two ninety one packets बन गए इसमें। अब इन packet को आप ट्रांसमिट कर सकते हैं। उसका कारण यह है कि हो सकता है कि ये आप, अगर आपका packet जो बैंडविड्थ है, जिस network को आप यूज कर रहे हैं उसकी बैंडविड्थ अच्छी हो, हो सकता है आपको केवल 50 packet बनाने हो, बना सकते हो, लेकिन क्योंकि network हर जगह एक जैसा नहीं होता, इसलिए इस तरीके से डिवाइड किया जाता है packet को कि वो आराम से डेस्टिनेशन तक पहुंच जाए बगैर किसी रीट्रांसमिशन के। तो कोई भी packet के तीन पार्ट होते हैं, ये आपको जानना बहुत जरूरी है। कोई भी जो packet होगा, आईपी packet होगा जिसको हम डेटाग्राम भी कह रहे हैं, नॉर्मल packet भी कह रहे हैं, तो इसके तीन पार्ट होते हैं। एक पहला होगा हेडर, दूसरा होगा पेलोड और तीसरा होगा ट्रेलर। जो हेडर है, जो पहला पार्ट है, इसमें क्या होता है, इसमें इंस्ट्रक्शंस होती हैं। किसके लिए? कि भाई डेटा कौन सा जा रहा है। इसमें क्या-क्या हो सकता है, जैसे आपका हो सकता है लेंथ ऑफ packet कितना है, क्योंकि कई ऐसे network है जहां पर ये लेंथ जो है packet की वो फिक्स होती है, कई जगह ये फिक्स नहीं होती, तो हेडर में दे दिया जाता है कि भाई इसका साइज क्या है, packet का साइज क्या है, वो हेडर में दे दिया जाता है। कुछ बिट्स जो होते हैं वो सिंक्रोनाइजेशन के लिए होते हैं। इसका मतलब ये है कि भाई packet जो है वो कहां जा रहा है, किधर जा रहा है, इस, इस network के हिसाब से ये मैच कर सके, सिंक्रोनाइज कर सके। ऐसे होता है कि भाई सीक्वेंस, ये हेडर में सीक्वेंस होता है कि ये packet नंबर 1 है, ये 2 है, ये 3 है, सीक्वेंसिंग इसमें होती है। प्रोटोकॉल होते हैं, क्योंकि आप ईमेल भी भेज सकते हैं, आप वेब पेज भी भेज सकते हैं, आप वीडियो भी भेज सकते हैं, तो हर एक के लिए अलग-अलग प्रोटोकॉल है। आपका सेंडर का आईपी एड्रेस होगा, रेसिपिएंट का मतलब जिसको मिलने वाला है उसका आईपी एड्रेस होगा, ठीक है जी, ओरिजिनेटिंग एड्रेस कह सकते हैं, डेस्टिनेशन एड्रेस कह सकते हैं आपको। ये एक पहला पार्ट हो गया कि ये हेडर का काम होता है। इसके बाद होता है पेलोड। किसी भी packet में आपका पहला पार्ट हो गया हेडर, फिर उसके बाद होता है इसमें पेलोड। पेलोड में क्या क्या आता है, ये एक्चुअली कंटेंट होता है, ये बॉडी होती है जो एक्चुअल डेटा जा रहा है, जो डेस्टिनेशन पे आप जो भेज रहे हैं वो डेटा क्या है। मैं जैसे बताऊं कि अगर आपका डेटा थोड़ा कम है तो ये packet से, packet साइड से, तो आप यहां पर पैडिंग भी कर सकते हैं। ये पैडिंग होती है, इसकी चीजें भरी जाती है। जैसे आपको ये इमेज भेजनी है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, तो वो इस तरीके से जाएगी, यानी एक्चुअल डेटा ये है आपका जो एक्चुअल कंटेंट जा रहा है। फिर आता है आपका ट्रेलर। ट्रेलर इसको हम फुटर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? फुटर। और इसमें क्या होते हैं, कुछ बिट्स होते हैं, और वो बिट्स क्या बताएंगे कि अब ये packet का अंत हो गया, ये तो ये packet का अंत बताता है। तो बेसिकली ट्रेलर का काम यह है कि ये बताएगा कि packet यहां कहां पर एंड हो रहा है। इसके अलावा एरर चेकिंग भी होती है। जैसे जो packets है उसमें आप सीआरसी कोड देखते हैं, साइक्लिक रिडंडेंसी कोड, ये आपको बताता है कि कितने बिट सही पहुंचे, कितने नहीं पहुंच पाए। तो ये तीन पार्ट होते हैं एक packet के।